हेलो एवरीवन, आप लोगों का स्वागत है मेरे चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं how to study English literature topic पर। काफी सारे लोग मुझे पूछते हैं कि अभी मैं शुरुआत कर रहा हूँ, अभी मेरी ग्रेजुएशन हुई है, पोस्ट ग्रेजुएशन हुई है और मुझे टीजीटी, पीजीटी या यूजीसी नेट लेवल के लिए तैयारी करनी है। तो मैं कहूँगा कि चार से छह घंटे सबसे पहले आप अपना एक अच्छा शेड्यूल बना लीजिए और उसमें तीन चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है कि पहली चीज है कि आपको time line, history of English literature की टाइम लाइन बहुत अच्छे से याद होनी चाहिए और सोशल बैकग्राउंड जानने की कोशिश कीजिए वर्क का। तो चलिए शुरू करते हैं कि कहाँ से हमें क्या-क्या पढ़ना है। तो सबसे पहले आपको टाइम लाइन, या जब आप एज पढ़ेंगे तो एज में क्या-क्या पढ़ेंगे शुरुआत में, क्योंकि English Literature इतना वास्ट हो जाता है कि हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि कहाँ से शुरू करें, क्या पढ़ें, क्या छोड़ें। तो सबसे पहले हमारे पास एक अच्छा बेस बनाना बहुत जरूरी होता है, जिसमें कि आपको छह से आठ महीने लगते ही लगते हैं। इससे आ, कम टाइम में अगर आप करना चाहते हैं तो आपको काफी ज्यादा हेक्टिक शेड्यूल के साथ काम करना पड़ेगा। तो अगर हम किसी एक एज को पढ़ रहे हैं तो हमें उसमें क्या-क्या पढ़नी चाहिए। ज्यादातर लोग क्या करते हैं कि डायरेक्ट जंप करते हैं राइटर्स पर और राइटर्स के बुक्स लर्न करना शुरू कर देते हैं, ओके रटोफाई करना शुरू कर देते हैं। लेकिन आपको कुछ भी मगअप नहीं करना, आपको समझना है कि कब क्या-क्या हुआ, याद चीजें अपने आप होने लगेंगी। तो ये दो जो चीजें हैं जिसको आप ज्यादातर छोड़ देते हैं किसी बुक को पढ़ते हुए, जिस पे हम फोकस नहीं करते, क्योंकि मुझे लगता है कि जो भी English Literature पढ़ रहा होगा वो उसके माइंड में यही होगा कि आगे जाकर मैं टीचर बनूँगा। तो ये दो चीजें, इन पर आप जरूर काम कीजिए। पहला, उस एज की कैरेक्टरिस्टिक्स पे आपको काम करना, ऑलराइट। सो यहाँ पे है कैरेक्टरिस्टिक, उस पर्टिकुलर एज की कैरेक्टरिस्टिक, उसकी विशेषताओं पे जरूर स्टडी कीजिए। फिर उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड क्या है उस एज का, उसके बारे में जितना डिटेल में आप पढ़ेंगे उतना डिटेल से आप राइटर्स की जो राइटिंग कैपेसिटी है, उसका राइटिंग का तरीका है, वो आप समझ पाएँगे। अब आपको क्या करना है, उस पर्टिकुलर एज के टेन राइटर्स आपको लिस्ट बना लेनी है और उनके दो दो इंपॉर्टेंट वर्क्स स्टडी करने हैं। दो इंपॉर्टेंट वर्क्स इसलिए लेते हैं क्योंकि जो भी कैरेक्टरिस्टिक आप एज के हिसाब से देखेंगे वो उनसे मैच करेगी। जैसे कि आप देखेंगे कि चौसर की एज होगी तो वहां पे किंग्स एंड क्वींस के बारे में लिख, लिखा जा रहा होगा। आगे आप देखेंगे एलिजाबेथन एज में भी किंग्स एंड क्वींस के बारे में लिखा जा रहा है। लेकिन अगर आप विक्टोरियन पीरियड में या उसके बाद आएँगे तो आपको दिखेगा कि अगर हम कैरेक्टरिस्टिक्स के हिसाब से देखें तो वहां आपको कुछ ना कुछ साइंटिफिक चीजें भी दिखेंगी और रिलीजन की, रिलीजियस चीजों पर भी लिखा जा रहा है। और अगर आप मॉडर्न एज में आएँगे तो आपको ज्यादातर साइंटिफिक और कंफ्यूजन वाली चीजें ज्यादा मिलेंगी, एंग्जाइटी आपको देखने को मिलेगी राइटिंग किसी भी वर्क में। तो इसलिए आपको दो इंपॉर्टेंट वर्क्स को एनालाइज करना है कि उसमें क्या क्या है। फिर आपको क्या करना है कि इंपॉर्टेंट जो कैरेक्टर्स हैं वो इंपॉर्टेंट कैरेक्टर्स किस तरह से बिहेव कर रहे हैं उस पर्टिकुलर वर्क में। तो जब आप एक इस तरह से एक वर्क को, एक एज को एनालाइज करना सीख जाएँगे तो आपका कहीं ना कहीं इंटरेस्ट बढ़ जाएगा। अब दूसरी चीज आती है कि आपको वन थ्योरी अ डे पढ़नी है। कोई भी एक थ्योरी ले लीजिए, जैसे आप इन केस आप लेते हैं एब्सर्डिज्म और एब्सर्डिटी, तो उसके बारे में आपको क्या करना है, पढ़ते जाना है और उससे रिलेटेड बुक्स देखनी है, उससे रिलेटेड राइटर्स देखने हैं और उनके कैरेक्टरिस्टिक्स को अच्छी तरीके से समझने की कोशिश करनी है कि उस थ्योरी से उस बुक्स का क्या रिलेशन है और उस बुक में उस थ्योरी को किस तरह से एक्सप्लेन किया हुआ है। तो कम से कम एक थ्योरी आपको वन आवर पढ़नी है। यहाँ आप टू आवर स्पेंड कर सकते हैं, यहाँ पे आप वन आवर स्पेंड कर सकते हैं। अब आते हैं टर्म्स पे। टर्म्स बहुत ज्यादा मत पढ़िए, एक दिन में दो टर्म्स भी अगर आप पढ़ते हैं तो थर्टी डेज सिक्सटी टर्म्स हो जाते हैं और वन ईयर में तो आप काफी सारे पढ़ सकते हैं। बट उस टर्म को भी पूरी तरह से एग्जाम्पल फ्रॉम लिटरेचर, ये बहुत जरूरी है, ठीक है। एग्जाम्पल फ्रॉम लिटरेचर ही लीजिए, क्योंकि इससे दो फायदे होंगे आपके। जब आप लिटरेरी टर्म्स पढ़ रहे होंगे, एग्जाम्पल फ्रॉम लिटरेचर आपको आते होंगे, तो उससे क्या होगा कि आपको जब एग्जाम में आप आएँगे तो कई बार एग्जैक्टली वही टर्म्स आ जाते हैं और वही एग्जाम्पल आ जाते हैं, तो आपको इजीली आप गेन कर पाते हैं मार्क्स। और इससे आप समझ भी पाते हैं कि किसी पर्टिकुलर एज में कब ये इमर्ज हुए थे, ये टर्म्स किस तरह से यूज हुए थे। अब इसके बाद आता है make timeline from fourteen century to present age means modern age in detail. आपको क्या करना है कि एक काफी बड़ा एक चार्ट ले लीजिए और फोर्टीन सेंचुरी से और प्रेजेंट डेट तक उसमें लाइन वाइज आप शुरू कर सकते हैं टाइमलाइन बनाना और धीरे-धीरे उसमें ऐड करते हुए जाइए पिक्टोरियल मेथड से। तो आशा है आप लोगों को इस वीडियो से हेल्प मिली होगी और अगर आप शुरुआत कर रहे हैं तो आपको शुभकामनाएँ, good luck for your exams और बने रहिए चैनल के साथ में। अपने सजेशंस कमेंट बॉक्स में जरूर दीजिए। Thank you for watching, bye bye, take care, see you next video.